Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ेंगे Unit-1 Number System की एक्सरसाइज नंबर 1.6 का Question 2, जो कि NCERT book में Page number 26 पर गिवन है। तो स्टार्ट करते हैं। फाइंड 9 की पावर थ्री बाय टू। तो 9 की पावर हमें थ्री बाय टू निकालना है कि क्या आंसर आएगा। अब यहाँ पर क्योंकि जो पावर है उसमें डिनोमिनेटर 2 है, तो मैं 9 को भी किसी नंबर का स्क्वायर इस फॉर्म में कन्वर्ट करना स्टार्ट करूंगी। ज़्यादातर आप यही कोशिश करा करो कि जो आपको नंबर गिवन है उसमें जो पावर है उसका आप डिनोमिनेटर देखो। अब डिनोमिनेटर जैसे यहाँ 2 है, तो मैं जो भी आपको बेस दिया है, यहाँ बेस क्या दिया है 9, तो बेस को आप किसी नंबर का स्क्वायर या किसी नंबर का आपको जो भी डिनोमिनेटर में डिजिट दी हो उसकी पावर में आप कन्वर्ट करने का ट्राई करो। तो 9 को यहाँ मैं 3 का स्क्वायर लिख सकती हूँ, तो मैं रिप्लेस कर दूंगी 9 को 3 के स्क्वायर के साथ। तो जब मैं ये करूँगी तो अब यहाँ जो आपको गिवन प्रॉपर्टी दिख रही है ए की पावर पी और पूरे की power q is equal to A की पावर पी क्यू, ये अब यहाँ लग सकती है। तो मतलब जो ब्रैकेट के अंदर पावर है 2 और जो ब्रैकेट के बाहर पावर है थ्री बाय टू, ये आपस में अब हम मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, क्या आएगा 3 का क्यूब। अब 3 का क्यूब क्या होता है, 3 multiplied by 3 multiplied by 3 is equal to 27। तो आंसर इसका आ जाएगा 27। नेक्स्ट इज 32 की पावर टू बाय फाइव। अब क्या करेंगे, 32 को किसी भी नंबर के रेस टू द पावर 5 ऐसा हम कन्वर्ट करने का ट्राई करेंगे। तो जब आप करोगे ये तो 2 की पावर 5 होता है 32, तो आप 32 की जगह 2 की पावर 5 लिख दो। तो ऐसा लिखने के बाद ये प्रॉपर्टी यहाँ एप्लीकेबल है। तो अब आप क्या करोगे, 2 की पावर 5 और 5 को मल्टीप्लाई कर दोगे, मतलब पावर्स आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी, 5 से 5 कट जाएगा, तो क्या रह जाएगा 2 का स्क्वायर, और 2 का स्क्वायर होता है 4, तो यहाँ आंसर आ जाएगा 4। थर्ड इज 16 की पावर थ्री बाय फोर। तो अब मैं 16 को क्या लिख सकती हूँ, 2 की पावर 4 लिख सकती हूँ। अब मैं 16 को रिप्लेस कर दूंगी 2 की पावर 4 के साथ। जैसे ही मैं ये करूंगी तो यहाँ क्या आ गया, 2 की पावर 4 और raise to the power three by four. अब पावर्स को मैं आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगी और बेस यही रहेगा जो कि है 2। तो क्या हो जाएगा, 4 multiplied by 3 divided by 4, 4 से 4 यहाँ कैंसिल हो जाएगा, क्या आएगा 2 का क्यूब, और 2 का क्यूब होता है 8, तो आंसर इसका आ गया 8।
नेक्स्ट है 125 की power minus one by three. अब इसको आप क्या करोगे, सबसे पहले तो 125 को लिखोगे 5 का क्यूब, हर क्वेश्चन में इसी तरह आपको प्रोसीड करना है। उसके बाद 125 की जगह आप लिख दो 5 की पावर 3। अब क्या करो आप, मल्टीप्लिकेशन करो पावर्स का। मल्टीप्लिकेशन करने के बाद 3 से 3 कट जाएगा, क्या बचेगा आपके पास 5 की पावर माइनस वन। अब इस माइनस की पावर को प्लस बनाने के लिए क्या करते हो आप, रेसिप्रोकल कर देते हो। तो जैसे ही आप रेसिप्रोकल करोगे ये जो पावर है ये पॉजिटिव हो जाएगी, तो क्या आ जाएगा आपके पास, आ जाएगा वन डिवाइडेड बाय फाइव की पावर वन, और फाइव की पावर वन तो फाइव ही होता है। So the answer is one divided by five. So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।